पूरा सोसल मेडिया नैशनल और इंटरनेशनल इस बात से क्योंकि लगबग 350 करोड़ों लोग हैं भारत में और पूरी दुनिया में जो सीधे-सीधे बुद्ध की फिलोस्पी से जुड़े हुए हैं इसके अलावा जो यूरोप के अंदर या उस्टेलिया के अंदर या अमरीका के अंदर या लैटिन अमरीका में या अरब पंटियों के कुछ जानका लोगों में भी ये बात और एशिया के तो सारे देश हैं ही बुद्ध की हर एक बात भारत में जो भी घटना होती है उस पे उनकी आँख नाग कान लगे रहते हैं। वो लोग बहुत ज़्यादा रिशर्च करते हैं क्योंकि उनके पास में संसाधन और पैसा है। भारत के लोग जो बुद्धिष्ट हैं जो क्योंकि असोप के समय तो एरान से लेके और पूरे बर्मा तक सारे लोग यहां बुद्ध को जानने वाले और बुद्ध की फिलोस्पि थी तब तक कोई इसलाम तो था नहीं यहां और ना ही कोई इसाई थे यह तो पैदा भी बाद में हुए हैं क्योंकि मुहम्मद साब का जो जनम है वो 14 साल पहले का है तो 1400 साल के बाद में जो भी घटा हुई है वो सब इसलाम की पूरी दुनिया में तब ही लोग मुस्लिम बने है और जो इसा मसी है उनका 2020 है तो 2020 का मतलब है भगवान बुद्ध 26 साल है मुल लिवासियों की पद्धती यहां कुछ गिनी चुनी पद्धती है जिनमें सिखिज्म भी आता है जिनमें जैनिज्म भी आता है जिनमें बुद्धिज्म भी आता है जैसे आज के समय में असोक तो है नहीं भेजने के लिए जो समराट असोक हैं वो हैं नहीं उनको तो गए हुए बहुत साल हो गए तो अभी भी ये सारी दुनिया में जा रही है समराट असोक के टाइम में तो अमरीका था भी नहीं तो जब अमरीका था नहीं और फिर अमरीका में भी ये पहुँच गई है यानि जो समदर पार हैं वहाँ भी जा रही है तो इसका मतलब फिलोस्पी में दम है, सच्चाई है, बात में सच्चाई है समराट असोगना 84,000 चैते, स्टूप, सिला, खंड किताबें और धमलिपी में, जिनने क्या-क्या लिखवाया, सारा धम लिखवाया जो अधमिक लोग थे, उन्होंने उनको तोड़ा, मारा, काटा, पीटा वगर अधमिक लोगों का भी मांसिक रूप से पतन हो गया और वो पाप के गट में फस गए कोई किसी की विचारधारा या मानता से अगर नफरत करता है तो वो सबसे पहले अपने आप से नफरत करता है किस बात को आप सीखें, इस बात को आप समझें कि अगर मैं आपकी विचारधारा से नफरत करता हूँ तो वो नफरत मेरे अंदर है, विचारधारा में नफरत नहीं है मैं करता हूँ तो मेरे अंदर है अगर मैं आपका घर तोड़ता हूँ तो घर तोड़ने का जो पाप है जो नफरत है वो मेरे अंदर है घर में नहीं है तो कोई व्यक्ति अगर असोग की विचार धारा को या बुद्धी की विचार धारा को या किसी और मत की विचार धारा को अगर तोड़ता है तो विचारधारा में कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत उस व्यक्ति में है उसके मानसिक पड़ा में है भगवान बुद्धने तो कभी जीवन में किसी का बुराग किया नहीं और दुनिया का कोई आदमी ये कहने ही सकता कि वो परफेक्ट नहीं है एक कमी नहीं है उनकी पूरी लाइफ इस्टिम है एक सिंगल कमी नहीं है कोई अगर ये कह दे कि एक रत्ती भरका सुई का भी कमी है तो भगवान बुद्ध का पूरा धम उसके लपेटे में आ जाता एक सिंगल कमी कोई नहीं पता सकता उस संथ के अंदर उस व्यक्ति के अंदर जो शुद्ध हो गया, परिशुद्ध हो गया, 100% प्योर हो गया फिर भी लोग अगर उसे डरते हैं, लोग उसे परसान रहते हैं अगर उसके आलियों को, उसके सिवालियों को, उसके जो भवन हैं या जो उसके मंदर हैं, या जो उसके विहार हैं, या जो उसके आराम हैं, उनसे अगर डरते हैं, इट पत्थरों से डरते हैं, उसकी फिलोस्पी से डरते हैं, तो बेसिकली बुद्ध का तो कुछ डरने वाला है नहीं, वो अपने पाप करमों से डरते हैं, उनके अंदर इतन ज्यादा है उस संत से जिस संतने आज तक कभी एक चीटी नमा रही हो और कभी को किसी को मानने के लिए कहा भी दा हो जो करोना का पूरा-पूरा सागर रहा है ये बात आप इस पर समझें तो उसके अगर कोई चिन निकलते हैं जमीन से क्योंकि निकलेंगे 84,000 हैं पूरे भार कि अंदर भी भलेक भिकु आ गए हैं कोंकि उनको ये अच्छा लगता है सच्छाई से क्रोना से वह सुख लेना चाहते हैं तो भारत के सारे लोग भी कभी बुद्धिश्टे क्योंकि जब इरान के थे, इराग के थे, नेपाल के थे, पाकिस्तान के थे जो आज के समय में अलग-अलग हैं उस समय तो असुक के समय बरत भारत में यह की हुआ करते थे तो सारे लोग यहां और कोई पद्दती थी भी नहीं तो वही पद्दती वो अपनाते थे तो सारे लोग वही थे मगर किसी आदमी ने भी कभी ये दावा नहीं किया कि भी सारी लोग बुद्धिष्ट हैं और सारी लोग बहुत को मानने वाले हैं आप क्यों नहीं मानते लोगों की मर्जी है लोगों की चोईस है जो उनका अच्छा लगे करें ये तो जीवन का एक तरीका है जो बुद्धने बताया है जबर्जस्टी तो कभी किसी को बुद्धने कोई फिलोस्पी सिखाई नहीं है इसमें है भी क्या आपको सुद्ध होना है मेहनत करनी है कोई आपको पैसा तो मिलना नहीं है आपको संसाधन तो मिले नहीं है आपको कोई राजपार तो मिलना नहीं है आपको सुख मिलेगा चाहिए तो ले लो नहीं ले लो कोई बात नहीं इसलिए उन्होंने कोई इस तरह का प्रचार तंत्री नहीं बराया जो मजूरन या जवरजस्ति का या लट्ट के अधार पे या तलवार के अधार पे होता हो एक उधार नहीं है कि कभी आसोग नहीं तलवार उठागी ये कहाओ कि साही लोग बुद्ध बन जाओ एक उधारण नहीं है कि कभी अगर बिम्विसार ने या कभी अजासातू ने या कभी अगर कभी परसंजीत ने ये कहाओ कि साही लोग बुद्ध बन जाओ मानेता हैं सबकी उस समय हेल्दी थी जिसको जो मानना है वो चले बहुत सारी मानेता है बुद्ध के समय भी थी बुद्ध ने कभी किसी से ना जखड़ा किया ना ही किसी संत को अपस्प्द का ना ही संतों में आपस में कोई लड़ाई हुई बाद में उनके कारोबार बनाने के लिए जैसा कारोबार में होता है कि संत के नाम का कारोबार बना लो और इसको चलाओए और अपना संपधाय बढ़ाने के लिए और अपने सिवाल याले बढ़ाने के लिए ताकि वो बैपार में बदल जाएं लोग प्रियास करते रहते हैं इससे दुनिया का भला नहीं होने वाला साकेत के अंदर जो साक्यों का खित बुला जाता है वहाँ जो सिलाएं निकली हैं और जो सिलाएं बुद्धगी हैं वो पूरी दुनिया की निगा में है पूरी दुनिया उसको research कर रही है क्योंकि उनके पास में तो research का संसादन है पैसा है, technology है, वो तो satellite से भी photo खीचते रहते हैं कहां क्या निकला है, कहां क्या नहीं एक मीटर का भी satellite से फोटो खीच जाता है आज के समय में और अब तो भारत में pollution भी नहीं है तो हम कह सकते हैं कि अब तो change का भी photo ले सकते हैं सब लोगों की निगा है, सब जानते हैं तो भारत की खुबसूर्टी इस बात में है कि एक दूसरे के मत का सम्मान करें अगर वहां बुद्ध का कुछ निकला है तो उसको पूरी दुनिया के सामने आना चाहिए अगर वो दुनिया के सामने नहीं आयेगा तो दुनिया को पता तो चली चुका है दुनिया उसको देखी है कहीं बहार लोग जाएंगे तो हमारी भग बदनामी होगी कि हमने बुद्ध का जो निकला उसको हमने खुर्दबुर्द कर दिया या उसको माना नहीं और हमने दूसरी मानेता उसको होगी तो दूसरी मानेता को समाप करके कभी कोई मानता जीवन में बड़ी नहीं है हम ऐसा उसको घृरना की दश्टी से देखा गया है आने वाली जनेरेशन भी इस बात को जानेंगी ये मानेंगी कि इस मानता की नीचे एक सब्वेता और दभी पड़ी है एक मानेता हो दभी पड़ी है अब इस मानेता की मानेता कोई मानेता है ही नहीं इसलिए सोचें समझें और जो सद्गुद्धी के साब से कारे हो उसको करें जो देश की तर्की के साब से हो जो देश में इज़त बनाए जो दुनिया में इज़त को पैदा करे कहीं हम सर उठा के चल सके हैं कि देखो हम सभी का खुल-खुल आदर करते हैं संबान करते हैं उसके हिसाब से जीवन लंबा है देश को बहुत आगे जाना है लोग आते रहते हैं, जाते रहते हैं मानेताएं, जो मानेताएं होती हैं, जो सही होती हैं, वो हमेशा ठीकी रहती हैं, और जो मानेताएं काल्पनिक होती हैं, जो खराब होती हैं, वो कुछ समय के बाद में अपने आपी खतम हो जाती हैं, धन्यवाद, आप सभी से ये निविदन हैं, कि अगर आपको ये वीडिय या इसका अध्वासाि निकॉल करने चाहिए तो आपको लिबर्टी है आपको छूट है ये सभी कॉपिज़ाइट फिरी है आप अपने फेस्टूक पर अपने पेज़ पर अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ एकना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गच्चा में बतां शरनं गच्चा में धम्मं शरनं गच्चा में संघं शरनं गच्छं